दोस्तों, एक आदमी रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर भीख मांग रहा होता है। तभी एक आदमी की नज़र उस पर पड़ती है और जब वो आदमी उस भिखारी के पास जाता है तो वो आदमी उसे पहचान लेता है और कहता है कि तुम्हारा नाम शिव कुमार है ना? तो दोस्तों, वह भिखारी कहता है, जी हाँ, मेरा नाम शिव कुमार है, आप मुझे कैसे जानते हैं? तो दोस्तों, वो आदमी अपना परिचय देता है। तो दोस्तों, वो भिखारी जो है उसे पहचान लेता है, शिव कुमार का वो मित्र होता है। जब वो आदमी कहता है कि तुम यहाँ भीख क्यों मांग रहे हो, तो दोस्तों वो भिखारी बताता है कि मेरी बीवी ने मुझे तलाक दे दिया है और मैं चल फिर नहीं सकता हूँ, मुझे लकवा मारा हुआ है और जज ने ये फैसला किया है कि हर महीने मैं अपनी बीवी को मेंटेनेंस के चार हज़ार रुपये दूँ, बस इसलिए मुझे भीख मांगनी पड़ती है। दोस्तों, वो भिखारी जब इतना कहता है तो उसके जो मित्र होते हैं उसके आंखों में पानी आ जाता है। दोस्तों, आज की यह कहानी बहुत ही दर्द भरी है। आइए पूरी कहानी इस वीडियो में जानते हैं। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, मेरा नाम है Tabassum Khatun और आप सभी का Tabbu Indian Voice में स्वागत है। दोस्तों, आज की यह सच्ची कहानी दिल्ली के एक क्षेत्र की है जिस क्षेत्र का नाम है कालकाजी। कालकाजी में रहने वाले शिव कुमार। दोस्तों, शिव कुमार एक 25 साल का लड़का होता है और उसके घर में उसके मम्मी पापा और शिव कुमार होते हैं और शिव कुमार एक सेल्समैन होते हैं। शिव कुमार के घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होती है और शिव कुमार का जो काम होता है वो भी अच्छा खासा चल रहा होता है। तो शिव कुमार के जो मम्मी पापा होते हैं वो सोचते हैं कि अब मेरा बेटा अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, अब हमें इसकी शादी करा देनी चाहिए ताकि इसकी भी फैमिली हो और ये भी अपनी ज़िंदगी अच्छी खासी गुजार पाए, क्योंकि हम दोनों कितने दिनों तक रहेंगे। शिव कुमार के जो मम्मी पापा होते हैं वो बुजुर्ग हो जाते हैं और वो काफ़ी बीमार रहते हैं। तभी उसकी मम्मी यह सोचती है कि बेटे की शादी करवा देते हैं और फिर लड़की ढूंढी जाती है। उसके एक दो महीने के बाद ही शिव कुमार की शादी हो जाती है। दोस्तों, शादी होने के बाद भी शिव कुमार के घर में हर चीज़ अच्छा चल रहा होता है, उसके घर में किसी चीज़ की कमी नहीं होती है। जो शिव कुमार की बीवी होती है वो भी काफ़ी अच्छी और समझदार होती है, मम्मी पापा का अच्छे से ख्याल रखती है, शिव कुमार का भी ख्याल रखती है और सभी से मिलजुल कर रहती है।
दोस्तों, शिव कुमार की शादी को लगभग एक साल हो जाते हैं और फिर एक दिन ऐसा आता है, शिव कुमार अपने ड्यूटी पर चला जाता है और ड्यूटी के दौरान ही वो रोड क्रॉस कर रहा होता है, तभी एक बस के ज़रिए उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसे सर पर चोट आती है। दोस्तों, इतनी ज़्यादा चोट आती है कि वहीं पर उसका पूरा सर का जो ब्लड होता है वो बह चुका होता है। कुछ लोग उसे उठाते हैं और हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं। फिर उसके घर पर इंफॉर्मेशन दिया जाता है तो उसके घर के जो लोग होते हैं वो सभी भागा हुआ हॉस्पिटल पहुंचते हैं। दोस्तों, शिव कुमार के मम्मी पापा और बीवी हॉस्पिटल पहुंचते हैं। पहुंचने के बाद डॉक्टर से जब वो लोग मिलते हैं तो डॉक्टर कहता है कि शिव कुमार का बहुत ज़्यादा ब्लड बह चुका है और इसके सर पर बहुत ज़्यादा चोट आई है, ये कोमा में चला गया है, इसे कम से कम एक साल हॉस्पिटल में एडमिट रखना होगा और इसका एक साल तक ट्रीटमेंट चलेगा। दोस्तों, यह सुनकर उसके माँ-बाप बहुत रोने लगते हैं क्योंकि वो लोग एक मिडिल क्लास फैमिली से होते हैं, दिन कमाने दिन खाने वाले होते हैं। वो लोग के पास इतना पैसा होगा नहीं कि वो लोग इतना महंगा इलाज करवाए, वो भी एक साल तक। दोस्तों, फिर भी किसी तरह वो लोग हिम्मत रखते हैं और कहते हैं ठीक है, आप हमारे बेटे का इलाज चालू कीजिए। दोस्तों, इसके बाद जो भी उन लोगों का जमा पूंजी होता है वो पूरा इलाज में लगा चुका होता है और इसके बाद उन लोगों के पास कोई पैसा बचता ही नहीं है। फिर जो उनके रिलेटिव्स होते हैं उन सबसे उसके मम्मी पापा कर्ज लेते हैं, कर्ज लेकर अपने बेटे का इलाज करवाते हैं। लगभग छः महीने बीत चुके होते हैं, शिव कुमार हॉस्पिटल में एडमिट होता है और इसी दौरान शिव कुमार के घर में काफ़ी दिक्कतें आने लगती हैं क्योंकि कमाने वाला घर में शिव कुमार ही होता है। मम्मी पापा तो उतने हेल्दी है नहीं कि काम करेंगे, उसके पापा भी अक्सर बीमार ही रहते हैं, तो इनकम का और कोई ज़रिया होता नहीं है और घर में काफ़ी तकलीफ़ें आने लगती है हर चीज़ के लिए, खाने पीने या फिर और भी बहुत सारी ज़रूरत ज़रूरतों की चीज़ें होती है, उन सब के लिए दिक्कतें होने लगती है। और जो शिव कुमार की बीवी होती है वह ये सब बर्दाश्त नहीं करती है, सब्र करने वाली वो औरत नहीं होती है। दोस्तों, शिव कुमार के मम्मी पापा को वो बीमारी की हालत में छोड़कर चली जाती है अपने मायके। और दोस्तों, जब वो औरत अपने मायके जाती है दोबारा लौट कर आती नहीं है अपने ससुराल और ना ही अपने हस्बैंड को कभी मिलने जाती है हॉस्पिटल में। दोस्तों, लगभग नौ महीने बीत चुके होते हैं और शिव कुमार के तबीयत में थोड़ी बहुत सुधार होने लगती है। और इधर शिव कुमार की जो बीवी होती है वो कोर्ट जाकर शिव कुमार पर दहेज का और मारपीट का कुछ केस दर्ज कर देती है।
क्योंकि जो शिव कुमार की बीवी होती है, उसे यही लग रहा होता है कि शिव कुमार अब किसी काम का नहीं रहा, उसकी तबीयत ठीक होने वाली नहीं है, वो कोमा में है और मैं उसके साथ रहकर भी क्या करूँगी। तो उससे छुटकारा पाने के लिए वो औरत शिव कुमार के ऊपर दहेज का और मारपीट का केस दर्ज कर देती है। दोस्तों, शिव कुमार तो पूरी तरह ठीक होकर घर आ जाता है, लेकिन फिर दोबारा वो जब चेकअप के लिए जाता है तो फिर डॉक्टर कहता है कि तुम्हें एक और बीमारी हो गई है, तुम्हें टीबी हो गया है। दोस्तों, जब यह सुनता है शिव कुमार, वो और टेंशन में आ जाता है। चारों तरफ से वो बुरी तरह फंस चुका होता है। उसके माँ-बाप भी काफ़ी बीमार हो गए होते हैं, उसे देखभाल करने के लिए कोई नहीं होता है और इधर उसकी बीवी उसके ऊपर केस कर दी होती है। चारों तरफ से वो फंस गया है और उसे इनकम का कोई जरिया है ही नहीं, क्योंकि वो साल भर के बाद ठीक हुआ है और थोड़ी बहुत ठीक होने के बाद वो घर आया है और इतनी सारी परेशानी फिर से उसके सामने आ गई होती है। दोस्तों, इधर जो शिव कुमार का मुकदमा चल रहा होता है, उस मुकदमे के तहत उसे चार महीने की जेल की सज़ा सुनाई जाती है। दोस्तों, वो चार महीने की सज़ा काट कर जब बाहर निकलता है तो उसके साथ और एक अनर्थ हो जाता है। दोस्तों, उसे पूरी तरह लकवा मार दिया होता है और वो चल फिर नहीं सकता है। दोस्तों, वो हॉस्पिटल जाता है और सरकारी हॉस्पिटल से उसे एक व्हील चेयर दी जाती है जो साइकिल की तरह होता है, तीन चक्का वाला। दोस्तों, वो उसी व्हील चेयर में बैठकर कोर्ट जाता है और कोर्ट में वही डाइवोर्स का भी फैसला हो जाता है। दोनों का डाइवोर्स हो चुका होता है और जज साहब वहाँ फैसला सुना देते हैं कि हर महीने शिव कुमार को अपनी बीवी को भत्ता के तौर पर चार हजार रुपये देना होगा। दोस्तों, जब शिव कुमार यह फैसला सुनता है तो वो बहुत ही रोने लगता है और जज साहब के सामने हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगता है और कहता है कि जज साहब, मेरी हालत बहुत ख़राब है, मैं बेरोजगार हूँ, मैं अभी कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे लकवा मार दिया है, घर में मेरे माता-पिता भी बीमार पड़े हैं, मैं कहाँ से दूंगा इसे हर महीने चार हज़ार रुपये। तो दोस्तों, जज साहब कहते हैं कि तुम कहीं से भी दो, चोरी करो, डकैती करो या किसी का मर्डर करो, वो मैं नहीं जानता हूँ, पर तुम्हें हर महीने चार हज़ार इसे देने होंगे। तो दोस्तों, किसी तरह शिव कुमार यह फैसला स्वीकार कर लेता है और कहता है ठीक है, मैं हर महीने इसे चार हज़ार रुपये देने को तैयार हूँ। दोस्तों, इसके बाद शिव कुमार की बीवी अपने रास्ते और शिव कुमार अपने रास्ते चला जाता है।
दोस्तों, शिव कुमार पूरी तरह से डिप्रेशन में आ जाता है। उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि वो क्या करे, क्योंकि वो हाथ पैर से बिल्कुल भी लाचार रहता है। घर में माँ बाप बीमार हैं और हर महीने चार हज़ार रुपये उसे अपनी बीवी को देने हैं मेंटेनेंस के। अब वो क्या करेगा उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है। दोस्तों, मजबूरी में वह यह फैसला करता है कि मैं रेलवे प्लेटफॉर्म पर बैठकर भीख मांगा करूंगा। बस भीख इसलिए वो मांग रहा होता है मजबूरी में क्योंकि उसे हर महीने चार हज़ार किसी भी तरह देने हैं अपनी बीवी को। दोस्तों, जब शिव कुमार रेलवे प्लेटफॉर्म पर भीख मांग रहा होता है तभी उसका मित्र उसे मिलता है और वह पूछता है कि यार तुम भीख क्यों मांग रहे हो। तभी वो यह कहानी उसे बताता है। दोस्तों, उसकी पूरी दास्तां सुनने के बाद उसका मित्र रोने लगता है और कहता है कि तुम्हारी बीवी कैसी बेवफा है, बुरे वक्त में तुम्हें इस तरह से वो ठुकराई, जब तुम्हें उसका साथ देना चाहिए था उसे तुम्हारा, उसी वक्त वो तुम्हें लात मार कर चली गई। ऐसी बीवी भगवान किसी को भी ना दे। और दोस्तों, उसका मित्र उसे दिलासा देता है कि तुम अब टेंशन मत लो, तुम्हें भीख मांगने की भी ज़रूरत नहीं है, शायद इसीलिए आज तुमसे मुझे भगवान मिलाया है, तुम मेरे घर चलो, मेरे घर में किसी चीज़ की कमी नहीं है। और रही जो मंथली चार हज़ार रुपये की बात, वो मैं तुम्हें दूंगा हर महीने, तुम अपनी बीवी को जाकर दे देना। दोस्तों, जब इतना कहता है उसका मित्र, वो वहीं पर रोने लगता है। तो उसका मित्र उसे समझाता है, यार रो मत और चलो तुम मेरे साथ मेरे घर। दोस्तों, उसका मित्र शिव कुमार को लेकर जाता है अपने घर और कहता है, इसे अपना ही घर समझो, तुम दिन भर मेरे घर में रहना, बच्चे हैं दो, वो स्कूल जाते हैं, स्कूल से आएंगे और तुम्हारे साथ ही रहेंगे, बस तुम घर की रखवाली करना और अपना ही घर समझो इसे, अपने घर की तरह ही यहाँ रहो। और हर महीने उसका मित्र उसे देता है चार हज़ार रुपया और वो चार हज़ार अपने बीवी तक वो पहुंचा देता है। दोस्तों, ऐसा कई महीना बीतने के बाद एक दिन शिव कुमार को खबर मिलता है कि उसकी बीवी का एक्सीडेंट हो गया है और इस एक्सीडेंट में उसकी बीवी का एक पैर और हाथ दोनों टूट चुका है और उसकी एक आंख भी फूट चुकी है। दोस्तों, जब यह खबर शिव कुमार सुनता है तो वो उसी वक्त तुरंत अपने बीवी से मिलने के लिए हॉस्पिटल चला जाता है। और जब उसकी बीवी अपने तलाकशुदा पति को वहाँ देखती है तो उसके आँख भर आते हैं। दोस्तों, फिर भी शिव कुमार अंदर जाता है और उसे देखता है, उससे मिलता है।
दोस्तों, शिव कुमार जब अपनी बीवी से मिलता है तो उससे कहता है कि मैंने सुना कि तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया, इसलिए मैं तुमसे भागा हुआ मिलने चला आया कि तुम कैसी हो, तुम्हारी तबीयत कैसी है, बस हाल खबर पूछने के लिए और देखने के लिए मैं आया हूँ और ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं है। दोस्तों, उसी वक्त शिव कुमार अपनी बीवी के हाथ में बीस हज़ार रुपया एक्स्ट्रा देता है और कहता है कि ये बीस हज़ार रुपये रखो, मेरे पास अभी इतनी है, अगर फिर ज़रूरत पड़ेगी और मेरे पास होगा तो मुझे ज़रूर बोलना, मैं कोशिश करूँगा हेल्प करने की। दोस्तों, जब शिव कुमार इतना कहता है तो उसकी बीवी के आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो फूट फूट कर रोने लगती है और कहती है कि आज जो मेरी हालत है वो मेरी वजह से हुई है, मेरी करतूतों की सज़ा आज भगवान ने मुझे दी है। जिस वक्त मुझे आपकी मदद करनी चाहिए थी, आपको मेरे सहारे की ज़रूरत थी, उस वक्त मैंने आपको छोड़ दिया, आपके फैमिली को छोड़ दिया और मैं वहाँ से भाग चली आई। आज मेरी करतूतों की सज़ा मुझे मिल रही है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए। दोस्तों, शिव कुमार कहता है नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तुम रो मत, जो होता है अच्छे के लिए ही होता है और जो आगे होगा वो भी अच्छे के लिए ही होगा। तुम अपना ख्याल रखो और किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर याद करना। दोस्तों, इतना कहकर शिव कुमार चला जाता है। तो दोस्तों, यह रही आज की पूरी कहानी। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसी ही एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।